Hi friends, good morning. मैं हूं dipankar और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल parrot dipankar. और मैं dipankar करता हूं आप सभी को मेरा यूट्यूब चैनल parrot dipankar में बहुत बहुत स्वागत। फ्रेंड्स, आज का वीडियो का जो मेन टॉपिक है ये है Deworming को लेके। बहुत सारा लोगों का ये ओपिनियन है कि बर्ड्स या पैरोट्स को Deworming कराने का कोई ज़रूरत नहीं है, और बहुत सारा लोग ये भी कहते हैं कि हाँ, बर्ड्स या पैरोट्स को Deworming कराना चाहिए। और मिडिल में हम जैसे कुछ लोग अनडिसाइडेड हो जाता है कि सच में बर्ड्स या पैरोट्स को Deworming कराना चाहिए या नहीं। तो आज इस video में मैं आप लोगों को बताऊंगा मेरे पास जितना सारा बर्ड्स पैरट्स है उन लोगों के लिए मैं क्या करता हूँ, Deworming कराता हूँ या नहीं कराता हूँ, और अगर कराता हूँ तो कौन सा दवाई यूज़ करता हूँ और उसका रिजल्ट क्या मिलता है और सही तरीका क्या होता है Deworming के लिए। तो बने रहिएगा मेरे साथ इस video के अंत तक क्योंकि ये video बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। तो फ्रेंड्स, Deworming के बाद शुरू करने से पहले हम लोग ये जान लेंगे कि ये वार्म होता क्या है। वार्म मतलब एक परजीवी होता है। परजीवी मतलब वार्म एक जीव होता है जो दूसरा किसी जीव का शरीर का अंदर रहता है और वहाँ खा पी के जिंदा रहता है, आराम से जिंदा रहता है, ठीक है। इसको कहते हैं वार्म। और अगर ह्यूमन, बर्ड्स, पैरट्स या किसी भी एनिमल्स के अंदर ये वार्म रहेगा तो Deworming कराना बहुत ही ज़रूरी है। और मेरा जो ओपिनियन है बर्ड्स या पैरट्स के अंदर वार्म रहता है कि नहीं, तो मैं कहूँगा हाँ, क्योंकि हम लोग जो खाना मतलब जो फूड, सीड्स, वेजिटेबल्स, पानी वगैरह या जिस थाली में हम लोग प्रोवाइड कर रहे हैं, इन सारे जगह से, या हम लोग जब बाहर से आते हैं हम लोगों का पैर में जो मैल रहता है, यहाँ आसपास का बहुत सारा जो बर्ड्स पैरट्स आके आपका केज का बगल में बैठ के अगर वो लोग पॉटी करेगा तो उन सब जगह से बैक्टीरियल इफेक्ट होके केज का जो बर्ड्स या पैरट्स है उन लोगों का अंदर वार्म पैदा हो सकता है, ठीक है। या ज़्यादा से ज़्यादा हम लोग जो फ्रूट्स वेजिटेबल्स उन लोगों को प्रोवाइड करते हैं वहाँ वार्म का लार्वा उस खाने के साथ उन लोगों का शरीर में जा सकते हैं और ये वार्म वहाँ पैदा हो सकता है, ठीक है। तो हम लोग कोशिश करेंगे कि जितना अच्छे से हो सके उन लोगों का बर्तन मतलब जहाँ जिस थाली में हम लोग खाना प्रोवाइड करते हैं या जो फूड, सीड्स, वेजिटेबल जो कुछ भी हम प्रोवाइड करें बहुत ही अच्छे तरीके से फ्रेश पानी से धोने के बाद ही उन लोगों को प्रोवाइड करें। फिर भी हो सकता है किसी भी तरीके, और हर रोज़ तो इतना अच्छा से धो के मतलब कभी कभी थोड़ा बहुत तो मिस्टेक हो भी सकता है, तो तब वहाँ बर्ड्स या पैरट्स का शरीर में वार्म हो सकता है। और ये वार्म 6 टाइप का होता है, ठीक है। मैं उसका नाम बता देता हूँ, इतना तो याद रखना मुश्किल है इसलिए देख के बता देता हूँ। Round worm, tape worm, thread worm, gape worm, filarial worm और कीकल वार्म, ठीक है। और इनमें से बर्ड्स मतलब हम लोग जो बर्ड्स या पैरट्स हम लोग का घर में रखते हैं, मेनली तीन टाइप का वर्म उन लोगों का अंदर रहते हैं। क्या क्या? Tape worm, round worm and thread worm. इस तीन टाइप का वर्म हम लोगों का बर्ड्स या पैरट्स का शरीर का अंदर रह सकता है। तो अगर वर्म रहेगा तो डीवॉर्मिंग कराना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि अगर डीवॉर्मिंग नहीं कराएंगे तो धीरे धीरे देखिएगा, अगर आपका बर्ड्स या पैरट्स का शरीर का अंदर वर्म आ गया है, हो गया है बहुत सारा, और आपने डीवॉर्मिंग नहीं कराया हो तो क्या होगा, आपका बर्ड्स धीरे धीरे खाना कम कर देगा, उसका बॉडी वेट लॉस होता जाएगा, हल्का होता जाएगा, सीना चकड़ा जाएगा उसका। अगर वो फीमेल या मेल कोई भी हो, वो ठीक से ब्रीड नहीं कर पाएगा, अंडा नहीं ले कर पाएगा, अगर अंडा ले भी कर दिया तो फर्टाइल नहीं होगा, बहुत तरीके का प्रॉब्लम हो सकता है। तो हम लोग समझ गए हैं कि हाँ, हम लोगों का बर्ड्स या पैरट्स का शरीर का अंदर वर्म रहता है या हो सकता है, तो हम लोगों को टाइम टू टाइम डीवॉर्मिंग कराना चाहिए। तो सबसे पहले हम लोग जान लेंगे, हम लोग जिस मेडिसिन से या जिस दवाई दे के बर्ड्स या पैरोट्स का डीवॉर्मिंग कराएंगे, एक्चुअली वो मेडिसिन एक प्रकार का पॉइजन होता है, मतलब बीज होता है। तो हम लोगों को थोड़ा सोच समझ के बर्ड्स या पैरोट्स का डीवॉर्मिंग कराना है। और फ्रेंड्स, मार्केट में बहुत सारा मेडिसिन डीवॉर्मिंग के लिए आपको मिल जाएगा, जैसे ये एल्बोमार हो गया, वार्मर हो गया, ठीक है, और ये वगैरह, मतलब एल्बेंडाजोल का जेंटिल एक सिरप होता है, बहुत सारा टाइप का आपको मिल जाएगा। मैं पहले यूज़ करता था एल्बोमार, लेकिन अभी ये जेंटिल अच्छा काम कर रहा है एल्बेंडाजोल कंपनी का। एक्चुअली मेन जो इसका जो कॉम्पोजिशन होता है वही एल्बेंडाजोल है। अलग अलग कंपनी अलग अलग नाम देके मार्केट में सेल करते हैं। तो अभी एल्बेंडाजोल का जो जेंटिल है यही मैं यूज़ कर रहा हूँ और ये बहुत अच्छा रिजल्ट हमको मिल रहा है, ठीक है। और हम लोग तो अभी जान गए हैं कि ये जो सारा दवाइयाँ है ये एक टाइप का पॉइजन है, तो हम लोगों को बहुत ही सोच समझ के ये हमारा बर्ड्स या पैरोट्स को देना है। देखिए एक्चुअली इसका जो डोजेज होता है बॉडी वेट के हिसाब से उन लोगों को डोज दिया जाता है, लेकिन हमारा जो हम लोगों का जो कॉलोनी में बर्ड्स रहता है या अलग अलग बर्ड को तो एकदम एग्जैक्टली वही डोज देना पॉसिबल नहीं होता। तो बताएंगे उसका मतलब क्या तरीका है, मैं कैसे मेरा बर्ड सारा बर्ड्स या पैरोट्स को देता हूँ बताएंगे। लेकिन उससे पहले कब देना चाहिए, देखिए ये एक पॉइजन है, ठीक है, बीस एक प्रकार का बीज है। तो ज़्यादा गर्मी के वक्त मतलब समर सीजन में आप इसको ना दीजिएगा तो सही रहेगा, क्योंकि समर सीजन में ऐसे ही वो लोग थका हुआ रहता है बहुत गर्मी के कारण, उसका ऊपर ये जो मतलब Deworming का दवाई अगर उन लोगों को हम खिलाएंगे तो वो लोग को हार्ट अटैक भी हो सकता है या बहुत सारा प्रॉब्लम भी आ सकता है उन लोगों का ऊपर। इसलिए हम लोग कोशिश करेंगे कि सर्दी का मौसम में या गर्मी ख़त्म हो जाने के बाद समर सीजन के बाद, पहले या बाद, ठीक है, यही टाइम सही होता है Deworming कराने के लिए। और उसके बाद जो बात आते हैं कि Deworming हम लोग कैसे कराएं। देखिए यहाँ भी बहुत सारा अलग अलग लोगों का अलग अलग ओपिनियन है, लेकिन मैं जैसे कराता हूँ वही आप लोगों को बता रहा हूँ। देखिए Deworming का दवाई मेरा बर्ड्स या पैरोट्स को प्रोवाइड करने से 2 दिन पहले से मैं ये लीप 52 एक लीवर टॉनिक है, ये 2 दिन मैं उन लोगों को पानी के साथ मिला के देता हूँ, ठीक है। मतलब हर एक बर्ड के लिए 2-3 ड्रॉप सही है, ठीक है। उसी हिसाब से अगर एक पेयर होगा तो पानी के साथ या फ्रूट्स के साथ 3-3 6 ड्रॉप या 4-4 8 ड्रॉप करके आप दे सकते हैं, ठीक है। 2 दिन हो जाने के बाद जो एल्बेंडाजोल का जो जेंटिल है यही सिरप मैं देता हूँ, ठीक है। ये जो दवाई ये 10 ml रहता है, इसका अंदर 2 लीटर पानी के साथ हम 10 ml mix कर देते हैं। देखिए अभी डोजेस कैसे बना, समझे कि बजीज पैरोट 10 ग्राम एक दिन में पानी पीता है, उसी जगह मकाओ 50 ml तक पानी पी जाता है एक दिन में, ठीक है। लेकिन अभी क्वांटिटी तो अपने आप ही बन जाएगा। 2 लीटर पानी के साथ ये 10 ml अगर हम मिक्स कर देंगे तो जो जितना पानी पिएगा उसी हिसाब से उसका शरीर में जितना जाना चाहिए ये मेडिसिन वो चला जाएगा। हाँ, ये भी हो सकता है कि एक एक बर्ड्स को पकड़ के अगर बजीज होगा तो एक ड्रॉप करके आप डायरेक्टली उनको खिला देंगे तो और भी अच्छा रहेगा। और जो मकाउस वगैरह है अगर उसको पकड़ के हम 7 to 8 drop अगर हम खिला सकते हैं तो बहुत बढ़िया है, लेकिन उसको पकड़ के तो खिलाना बहुत ही मुश्किल है। इसलिए 2 लीटर पानी में 10 ml, ठीक है, 10 ml हम मिक्स कर देंगे। ये अलग अलग साइज का बर्ड अलग अलग क्वांटिटी का पानी पीता है, उसी हिसाब से उन लोगों का शरीर में ये मेडिसिन चला जाएगा। तो यही मतलब सही है, ये जो क्वांटिटी है, ये जो डोजेस है, सही तरीके से उन लोगों का शरीर में पहुंच जाता है। 2 लीटर पानी में 10 ml, ठीक है। तो इसी हिसाब से आप दीजिएगा एक दिन, मतलब पहले 2 दिन लिप 52 उन लोगों को प्रोवाइड कीजिएगा, उसके बाद तीसरा दिन ये एल्बेंडाजोल या एल्बोमार या वार्मर आपको जो ठीक लगे वो आप प्रोवाइड कर दीजिएगा, ठीक है। और उसके बाद फिर से 2 दिन आप लिप 52 कंटिन्यू कीजिएगा, मतलब 2 दिन पहले लिप 52, उसके बाद Deworming का मेडिसिन, उसके बाद फिर से 2 दिन लिप 52 और उसके बाद 5 दिन कंटिन्यू कीजिएगा किसी मल्टीविटामिन का। मैं जो यूज़ करता हूँ वाइमिरल, ठीक है, वाइबैक कंपनी का वाइमिरल।
ऐसे करके मैं कराता हूँ। और फिर 6 महीना बाद ये सिर्फ एक ही दिन कराता हूँ। और अभी बात आती है कि कैसे उन लोगों को हम प्रोवाइड करेंगे, मतलब ये डीवॉर्मिंग का दवाई उन लोगों को पिलाएंगे। देखिए यहाँ भी बहुत सारा लोगों का अलग अलग लोगों का अलग अलग ओपिनियन है, लेकिन मैं जो करता हूँ वही आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ, बता रहा हूँ। देखिए मैं जो करता हूँ, जिस दिन मैं डीवॉर्मिंग का दवाई उन लोगों को पिलाता हूँ उसका पहले वाला दिन शाम को हर केज से सारे खाने का ट्रे वगैरह पानी कुछ नहीं रखता हूँ, सारा बाहर निकल लेता हूँ, ठीक है। और जिस दिन डीवॉर्मिंग कराऊंगा एकदम सुबह 7 साढ़े 7 बजे मैं खाना या पानी नहीं प्रोवाइड करता हूँ। सुबह के 8 साढ़े 8 बजने के बाद सिर्फ वो डीवॉर्मिंग का दवाई मिक्स किया हुआ पानी पहले उन लोगों को प्रोवाइड कर देता हूँ। उसके बाद 10 मिनट बाद बाकी सीड्स फूड्स वगैरह जो मैं देता हूँ उन लोगों को प्रोवाइड करता हूँ, ताकि क्या होगा वो जो 10 मिनट्स वहाँ सारे बर्ड्स पैरोट मतलब पूरी रात प्यासा है और सुबह से भी कोई पानी उन लोगों को नहीं मिला, तो सुबह 8:30 बजे जब हम लोग वो मेडिसिन मिक्स किया हुआ पानी उन लोगों को प्रोवाइड कर देंगे, सबसे पहले वो पानी पी लेगा, ठीक है। और उसके बाद जो सीड्स फूड्स वगैरह हम देते हैं मेरा बर्ड्स पैरोट्स को, वही उन लोगों को प्रोवाइड कर देंगे। हाँ, और यहाँ एक बात ध्यान रखना है, जिस दिन हम ये मेडिसिन उन लोगों को प्रोवाइड करेंगे उस दिन कोई सब्जी फ्रूट्स मतलब ज़्यादा वाटर है ऐसे कोई फूड्स या वेजिटेबल्स हम लोग उन लोगों को प्रोवाइड नहीं करेंगे। सिर्फ ड्राई फूड जैसे सीड्स वगैरह, सीड्स मिक्स सीड्स वगैरह यही प्रोवाइड करेंगे उन लोगों को, क्योंकि अगर सब्जी या फ्रूट्स में बहुत सारा पानी उन लोगों को मिल जाएगा तो वो जो मेडिसिन मैंने उन लोगों को प्रोवाइड किया है, मेडिसिन मिक्स किया हुआ पानी वो ज़्यादा नहीं खाएगा, ठीक है, इसलिए काम सही तरीके से नहीं होगा। इसलिए जिस दिन आप अपना बर्ड्स पैरोट्स को डीवॉर्मिंग करा रहे हो तो उस दिन उन लोगों को कोई भी वेजिटेबल्स या फ्रूट्स प्रोवाइड्स ना करे, ठीक है। और वो पानी कितना देर तक रखना चाहिए, बहुत सारा लोग कहते हैं कि 2 घंटा या 3 घंटे के बाद वो पानी चेंज करके फिर से नया पानी मतलब फ्रेश पानी उन लोगों को प्रोवाइड कर देना चाहिए। लेकिन मैं जो करता हूँ सुबह 8:30 बजे मैं दे देता हूँ, दोपहर को 3 साढ़े 3 बजे फिर से वो पानी निकाल के उन लोगों को फ्रेश पानी मैं प्रोवाइड कर देता हूँ। मतलब 8:30 बजे से 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 6-7 घंटा मैं वहाँ रख देता हूँ वो पानी, ठीक है। और उसके बाद फिर से 2 दिन लीव 52 उन लोगों को प्रोवाइड करता हूँ और उसके बाद फिर से 7 दिन के लिए ये वाइमिरल उन लोगों को एक मल्टीविटामिन है और बहुत अच्छा काम करते हैं, ये उन लोगों को प्रोवाइड करता हूँ। और इस तरीके से मैं मेरा सारे बर्ड्स या पैरोट्स का डीवॉर्मिंग कराता हूँ। और हमने देखा कि बहुत अच्छा रिजल्ट भी मिलता है, क्योंकि डीवॉर्मिंग कराने का 15 या 20 दिन बाद मेरे सारे बर्ड्स या पैरोट्स को मैं जब वॉच करता हूँ तभी वो लोग बहुत ही हेल्दी और बहुत ही फिट नज़र आता है हमको। इसलिए हमको ये लगता है हाँ कि ये डीवॉर्मिंग करना चाहिए। और उसके बाद वो बहुत ही अच्छे तरीके से ब्रीडिंग भी करते हैं, अंडा ले भी करते हैं, बहुत अच्छे तरीके से फर्टाइल भी होता है, सब कुछ ठीक ठाक चलता है। तो इसलिए मेरा जो खुद का एक्सपीरियंस है कि हाँ आप लोग मतलब हम लोगों को डीवॉर्मिंग कराना चाहिए, ये बहुत ही ज़रूरी है, ठीक है।
और तो चलिए फ्रेंड्स, अभी प्रैक्टिकली हम करके दिखाते हैं। आज मैं मेरा सारा बर्ड्स या पैरोट्स को डीवॉर्मिंग कराऊंगा, तो उसी के साथ प्रैक्टिकली हम आप लोगों को करके दिखा देंगे कि मेरा बर्ड्स या पैरोट्स का डीवॉर्मिंग मैं कैसे कराता हूँ। और फ्रेंड्स, एक 2 लीटर का पानी का बोतल है और मेरे पास मतलब जितना सारा बर्ड्स पैरोट्स है सबके लिए कम से कम 6 लीटर पानी चाहिए होता है, ठीक है। और मैं 3 बोतल पानी मतलब 6 लीटर पानी यहाँ डाल देंगे। तो फ्रेंड्स इस तरीके से हम लोग यहाँ 6 लीटर पानी ले लिया है, ठीक है। और फ्रेंड्स यहाँ 6 लीटर पानी है, मतलब हमको हर 2 लीटर में 10 ml देना है। और ये जो बोतल में जो है 10 ml करके है, ठीक है। तो 6 लीटर में हमको ये 3 बोतल देना होगा, ठीक है। तो पहले मैं थोड़ा सेक कर लेता हूँ सबको। और अभी मैं करूँगा क्या, मेरा बर्ड्स पैरोट्स को जो फूड सीड्स वगैरह देने से पहले सिर्फ ये पानी मैं उन लोगों को प्रोवाइड कर दूंगा और उसका 10 मिनट बाद या 15 मिनट बाद उन लोगों को फिर से सीड्स देंगे। कोई फ्रूट्स या वेजिटेबल्स नहीं प्रोवाइड करेंगे आज का दिन, ठीक है। क्योंकि वहाँ से उन लोगों को अगर पानी मिल जाएगा तो ये वाला पानी नहीं। और फ्रेंड्स ये तो मेरे हाथ से ही पानी पीते हैं, इसलिए थोड़ा।
तो फ्रेंड्स कुछ इस तरीके से मैं मेरा सारा बर्ड्स या पैरोट्स का डीवॉर्मिंग कराता हूँ। तो आज तो हो गया डीवॉर्मिंग का दवाई, मतलब वो एल्बेंडाजोल दे के मतलब सारे बर्ड्स या पैरोट्स को मैंने प्रोवाइड कर दिया। तो कल और परसों मैं जो करूँगा, ये हिमालय का जो लीफ 52 है, ये मतलब 2 दिन, मतलब बाकी दिन जैसे खाना पानी प्रोवाइड करता हूँ वैसे ही सेम तरीके से करूँगा। उसके साथ सिर्फ हिमालय का लीफ 52 मतलब मिक्स करके पानी के साथ या फ्रूट्स के साथ मिक्स करके ये 2 दिन के लिए हम कंटिन्यू करेंगे। और ये 2 दिन हो जाने के बाद उसके बाद 5 दिन के लिए ये वाइमिरल एक मल्टीविटामिन है, 5 दिन के लिए कंटिन्यू करूंगा। तो आप भी कीजिएगा, देखिएगा आपको भी बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा, आपका बर्ड्स या पैरोट्स भी बहुत अच्छा हेल्दी स्वस्थ रहेगा, अच्छे और अच्छे से ब्रीडिंग भी करेगा। और फ्रेंड्स इस video को आपको अच्छा लगा तो एक लाइक कर दीजिएगा और अपना जो सारा फ्रेंड्स है उन लोगों में शेयर भी कर दीजिएगा। और आप मेरे चैनल में नए हैं तो चैनल को बिल्कुल सब्सक्राइब कर लीजिएगा और सब्सक्राइब करने के बाद देखिएगा उसका बगल में एक बेल आइकन भी अपीयर हो जाएगा, उस बेल आइकन को भी आप दबा दीजिएगा ताकि नेक्स्ट टाइम मैं जब कोई यूट्यूब में नया वीडियो अपलोड करूँगा तो उसका नोटिफिकेशन भी डायरेक्टली आपका मोबाइल या कंप्यूटर तक पहुँच जाएगा। तो फिलहाल आज के लिए यहीं तक, फिर मिलेंगे किसी नया वीडियो नया टॉपिक के साथ। फिलहाल आज के लिए बाय बाय फ्रेंड्स।